आप सबी का एक बार वेलकम करता हूँ और आज की क्लास हमारी most most important क्लास होने वाली है आज की क्लास में हम सीखेंगे TDS किस तरह से Tally में implement किया जाता है किस प्रकास से option enable किये जाते हैं किस तरह से entry की जाती है तो guys सबसे पहले इसको Tally Prime में करने से पहले हम थोड़ा सा इसका base जाल लेते हैं क्योंकि बिना base के अगर आप इसको करेंगे बिना base के अगर आप इसको करेंगे तो guys possible नहीं है कि TDS के concept को आप समझ सकें तो मैं आपको पूरा detail में एक theoretical level पर तो नहीं समझाओगा लेकिन हाँ practical level पर मैं आपको TDS Tally, Tally Prime में किस तरह से implement किया जाएगा ये मैं आपको समझाता हूँ तो guys इसका बहुत जादा बड़ा process नहीं है एक simple सा इसका process है अगर आपको section wise चीज़े याद है तो आप इसको बहुत अराम से easy way में कर पाएंगे क्योंकि इसकी entry भी कुल तीन ही entry आपको इसमें pass करनी है तो इसको Tally Prime में करने से पहले मैं ज़रा एक बार आपको list दिखाना चाहूँगा ये आपके sections हैं और अलग-अलग particular sections आपको provide किये गए हैं कि भी जिस परकार से अगर आप किसी को payment करते हैं और वो payment in बनाए गए sections के according अगर वो अबब हो जाती है तो आप अपने पास TDS काटके रखेंगे it means you are a deductor और सामने वाले को remaining amount जो है वो pay कर देंगे तो यहाँ पर देखेंगे इस तरह से कुछ sections दिये हैं हमें मैं जैसे की for example लिक देता हूँ under the section 194G lottery and commission अगर lottery से मिला है और वह 15,000 रुपे से जादा हो जाता है तो वो नए rate के according आप उस पे 3.75% से आप उस पे TDS deduct करेंगे तो यहाँ पे जो पुराना rate था वो 5% था गाईज अब उसको कम कर दिया थोड़ा सा reduce कर दिया है 3.75% अगर आपने commission कमाई है brokerage से तो आपका 15,000 रुपे तक ही limit है 15,000 रुपे से जादा जाने पर आप TDS का amount जो है deduct करेंगे उससे पहले TDS का amount आप deduct नहीं करेंगे और आप उसका amount old था वो 5% अब now 3.75% तो गाईज इसी को हम मान के चलते हैं कि भई हम deductor है यानि कि हम payment कर रहे हैं किसी को commission की payment कर रहे हैं और वो commission जो है माल लीजे 15,000 रुपे से जादा का हो गया है तो किस तरह से टेली प्राइम में आप उसकी entry करेंगे आईए गाईज किस तरह से उसके feature enable करने हैं ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं है पास से 10 मिनट की वीडियो है लेकिन इसमें आपके concept जो है TDS regarding वो पूरे cover हो जाएंगे तो गाईज आईए ज़रा start करते हैं सब से पह यहां पर आएंगे इसको save कीजिएगा यहां पर देखिए क्या पूछ रहा है enable text deducted at source तो आप यहां पर इसको yes करेंगे जैसी आप इसको yes करेंगे तो आप से यह 10 नंबर मांगेगा तो 10 नंबर देदीजे मैंने एक ऐसी format दे दिया इसके बाद देखिए डिड़क्टर टाइप क्या है तो मैंने बोला इंडिवीज्वल है कंपनी है तो मैं कंपनी ले लेता हूं राइट डिड़क्टर या branch division यदि आप देना चाहें अगर है तो दे दीजिए set या alter detail of responsible person आप इसको yes करें और responsible person की detail जो है यहां पर आप डाल दें राइट इनका पर नमबर mention कर दें और यहां पर बाकी की detail जो है वह यहां पर आप दे सकते हैं इसके बाद आप इसे save कर दें अब देखिए आप इग्णोर यह सारी चीज़े आप इसे करके आगे बढ़ें मुझे क्या करना है गाईज माल लीजे 15,000 रुपे से ज्यादा मिस्टर सुमित नाम के person है उनको मुझे commission देनी है राइट तो वो commission पे मुझे TDS इस डिड़क्ट करना है तो इसके लिए मैं आऊंगा vouchers और voucher में आना पड़ेगा मुझे F7 मैं जैसे F7 पर आऊंगा देख रहे हैं यहां पे मुझे ledger बनाना पड़ेगा कि मेरे expense का नाम क्या है मैं किसके अगेंस payment कर रहा हूं तो आप यहां पर आएंगे create यहां पे main expense क का नाम क्या है commission commission या brokerage बिल्कुल same as it is यही वाला चीज़ देता हूं देखे commission, brokerage यह क्या होगा under indirect expense आप यहां पर आएंगे तो देखे क्या करा है इस GST तो GST इसको आपको नो रखना है और यहां पर main important point क्या है कि इस TDS applicable तो आप जैसी यहां पर space बार दबाएंगे जैसी आप यहां पर space बार दबाएंगे तो यहां पर देखे यह applicable, not applicable और undefine बोलेगा तो आपको applicable लेना है थोड़ा सा tally, ERP9 से हलका सा अलग concept है लेकिन है सबको same ही मैं यहां पर applicable करूँगा इसके बाद देखे बोल रहा है आपसे any या undefine या create तो हमने उसको जब applicable किया है तो सीधी सी बात है उसको create करेंगे और जब आप create करेंगे तो वही chart आपको help करेगा यहां पर बनाने के लिए आपको यहां पर लिखना भी है मैं यहां पर लिखता हूं Commission या ब्रोक्रेज यहां पर डालना है मस्ट आपको डालना है section तो देखे section जो हो जाएगा आपका 194 हो जाएगा मैंने यहां पर 194 एच पेमेंट कोड 94 एच आप मेंशन कर सकते हैं ठीक है बाकि और कुछ इंडिवीज्वल यह हुए तो इंडिवीज्वल एच यह रेट है तो मैं यहां पर डाल देता हूं 3.75% पहले 5% डलता था और इसमें लिमिट डाल दीजिए लिमिट डालना आपको कंपल सरी है और यहां पर अगर आप लिमिट देखें तो 15,000 रुपेस की लिमिट है तो म मैंने यहां पर 15,000 पर mention कर दिये जैसे ही आप enter करेंगे यहां पर फिर आपसे एक option पूछा जाएगा expense account debit to party to TDS on commission, brokerage जो भी आप बनाना चाहें तो मैं यहां पर party का नाम create कर लेता हूं यहां पर party माल लीजिए मैंने सुमित की बात करी थी तो मैंने सुमित ले लिया सुमि यहां पर आप उसे mention करेंगे तो मैं यहां पर yes कर लेता हूं इस TDS अब देखें यहां पर unknown unknown की जगा पर आप क्या ले लेंगे resident ले लेंगे जैसी आप yes resident लेंगे उसके बाद यहां पर ध्यान रखेगा इनकी पूरी detail डालिएगा और pen number जुरूर mention कीजिएगा मैं इनका pen number mention कर देता हूं पी एस कि और एक जैसी आप इसे करेंगे बाकी की दो detail आपने देई दिये हैं यहां पर pen mention करी दिया है करते हैं पंद्रह हजार पे तक तो देखे इसने TDS डिड़क्ट किया ही नहीं ठीक है अब मैं आपको थोड़ा समझाता हूं कि इसमें for example मैं यहां पर 20,000 ले लेता हूं राइट तो जैसी 20,000 लेंगे इसके बाद देखे आटोमेटिकली जो है यह 19,250 यह नहीं कि 3.75% से इसने अमाउंट जो है वो डिड़क्ट कर लिया 15,000 रुपे आपको पास करके दिखाता हूं गाइस विससे समझिए यहां पर expense का नाम क्या है expense का नाम है हमारा commission और बॉक्रेज राइट मैंने यहां पर 20,000 जो है amount पे किया इसके बाद आप credit करेंगे party यहनी कि जिनको आप pay कर रहे हैं तो देखे गवर्मेंट ने आपके उपर ही rules बनाए देखे 19,250 का amount आगया deduct कट गया deduct हो गया आपके उससे अगर आप देखेंगे calculate करके तो 3.75% 20,000 का यह निकलेगा और देन उसके बाद finally आपको एक ledger बनाना है और वो होगा आपका TDS on expense और इस बार expense का नाम क्या है commission यह आपका जाएगा duties and taxes में ध्यान रखेगा जितने भी आपके taxes के ledger है सब duties and taxes में आएंगे इसके बाद यह लेना है आपको type of duty TDS then आपने कौन सा बनाया है commission brokerage और इसको आप save कर देंगे तो guys देखे साड़े 700 रुपे हमारा यहाँ पर deduct होके यह हमने अपने पास रख लिया we are deductor ठीक है इसको क्या कर देंगे save कर देंगे now इसके बाद entry पास करने के बाद हमारा कांग फतम नहीं होता है इसके बाद आप balance sheet चेक करेंगे और balance sheet में आप इसको detail में जब आप देखेंगे तो यहाँ पे साड़े सास सो रुपे जो है वो duties and taxes में as a liability आपके उपर चड़ गए है अब आपको यह साड़े सास सो रुपे as per government आपको क्या करना पड़ेगा government rules आपको deposit करना पड़ेगा यह साड़े सास सो रुपे तो मैं आपको entry पास कराता हूं इसकी so guys आपको आना है voucher में और इनको हम क्या कर देंगे payment कर देंगे तो यहां से payment पहले तो चलिए आप party को payment कर दीजिए मैं यहां पर सुमित 19,250 रुपे की party को payment कर दीजिए against reference select करके और आप cash में या बेंके थुरू जैसा आप चाहे उसके payment कर सकते हैं and then finally बात करें यहां पर TDS on Commission की तो यहां पर against लेना है और यही आपको reference select कर लेना है इसकी दो तरीके से entry pass की जाती है बस्सिंपल तरीके से आप सीख लीजिए बाकि advance लेवल पर मैं आपको इसकी next वीडियो में बता दूँगा और आप यहां पर bank के थुरू cash के थुरू entry pass कर सकते हैं तो गाइस इसके बाद देखिए finally हमारा report का एक section रह जाता है आप balance sheet देखना चाहें तो आपकी already जो liabilities है वो हट गई creditors भी हट गए क्योंकि हमने pay कर दिया and finally अगर आप report देखें तो display more reports और आपको आना है statutory reports में यहां पर GST और TDS पुछेगा तो TDS report पर आना है और गाइस यहां पर 26 क्यों क्योंकि other than salary की बात है तो form 26 क्यों देखेंगे and then कि कितना बहुत बढ़िया तरीके से आपको यहां पर समझा भी रखा है कि 20,000 रुपे जो है आपकी accessible value थी और उसके tax 700 रुपे जो है वो deduct हुआ और हमने उसको अल्रेडी क्या कर दिया पेवी कर दिया आप यहां से चाहें तो star payment आप यहां पर किलिप करके भी इसकी payment कर सकते हैं यहां पर TDS लेके this one ओके तो मैंने आपको पहले करके दिखा दी तो आप वहां से आप से लेटर लेंगे उसी entry को समझ लेंगे तो गाइस यह हमारा यहां तक का जो TDS का concept था आई होप आपको समझ में आया टेली ERP9 और टेली प्राइम दोनों में TDS करना बहुत easy है तो गाइस आप टेली ERP9 में अगर करते हैं तो मेरी previous वीडियो देख लीजिए और अगर आप टेली प्राइम में अगर आप TDS activate करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप जरूर देखें तो थेंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो हैव आइस डे गाइस जिनोंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीक से इंकम टेक्स के आपके classes जो हैं वो ऑलनाइन स्ट होने वाली हैं सो गाइस कनेक्ट रही है थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो हैव नाइस जे टेक केर गाइस